तो चैनल में आप सबका फिर से स्वागत करता हूँ तब्यत खराब होने की वज़ा से और कुछ बहुत सारे काम आने की वज़ा से मैं इस बार वीडियो जल्दी नहीं बना पाया जो ये फ्री कुणली चार्ट रीडिंग की जो वीडियो है आज मैं बना रहा हूँ जो पंदरा डिसमबर तक जिनकी कुणली सिलेक्ट हुए है उनका पहला वीडियो आज बना रहा हूँ कोशिश करूँगा दूसरा वीडियो बनाने का लेकर अगर ना बना पाऊ तो मुझे माफ कर दीजेगा लेकर आज जो वीडियो बना रहा हूँ उसमें मल्टिपल कुणली सिरीड करने वाला हूँ जितना हो सके उतना डीटेल में और जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी रीड करके आपको बताऊंगा साइमलटेलनेसले एक चीज बोलूँगा जिकी 15 दिन का जो राउंड चल रहा है उसमें 15 दिसमबर तक का और पीछे की जुनके रीपीट कुणली है उनकी रीडिंग मैं आज करने वाला हूँ अगर आपने मेरा वीडियो पहली बार देखा है उसनमर पर क्योंकि पर्सनल रीडिंग के लिए कॉल इंटरेटेन के आजाते है इसके इलावा नहीं किया जाता दूसरा पॉइंट होगी है जो कॉल करके फ्री रीडिंग की एडवाइस मांगते हैं उनकी रीडिंग मैं नहीं करूँगा आज के बाद चाहे आप WhatsApp ड्रॉप करिए या ना करें अगर आप free reading चाहते हैं तो WhatsApp ड्रॉप करिए अगर आप call करते हैं तो मैं आपकी reading नहीं करूँगा दूसरा point है personal reading ही करूँगा जो call पे होती है क्योंकि मैं WhatsApp पे बहुत ही असानी से आप लोगों को मदद करने की कोशिश करता हूँ आज multiple कुल्डी की reading करने वाला हूँ तीस डिसमबर का सरकर नेक्स्ट है उसके लिए अगर आपनी कुल्डी सिलेट करवानी है अगर आपको रीड करवानी है तो चैनल सब्सक्राइब करके WhatsApp पर हाइड डॉप करिए कॉल करेंगे तो आपकी कुल्डी रीड नहीं की जाएगी फ्री कुल्डी चार्ट लिडिंग में पर्सनल लिडिंग ही की जाएगी सेलेक्शन भी नहीं होगा दूसरा पॉइंट आज की जो पहली कुल्डी है उसके रिगार्णिंग बात कर ले तो आज काफी सारी कुल्डी है तो मैं सब निता जी आपकी जो लगन है वो टॉरस लगन है टॉरस शुक्र का लगन है शुक्र इसका ओनर बनता है शुक्र जब इसका ओनर बन जाते है शुक्र आपकी राशी में ग्यारवे घर में जाके बैठे है आपकी कुल्डी में बतला बारवे घर 11 जहां पर बारा नंबर अगर मैं यह बोलूँ जिकि शुकर यहां बैटने के कारण आपके लिए काफी अच्छा है यह शुकर आपकी लाइफ टाइम में पैसी की कमी नहीं करेगा यह शुकर लेकिन आपने शादी के रिगार्डिंग बात करिये तो शादी के रिगार्डिंग में आपको यह बात बो पहले घर में बैटते हैं या सात्यों घर में दिश्टी देते हैं तो कहीं नहीं शादी को डिले करते हैं या शादी होने से रोकते हैं लेकिन यहां पर दूसरा अच्छा कारण यह दूसरा जो कारण है वो जो गुरू है वो अच्छा है गुरू की दिश्टी आपकी स्थे संद गर्शन कार्थ कि अच्छा पाना मुष्किल होता है लेकिन यहां पर फिर भी कुरू एस अ प्लैने जय में प्लैनेड स्थे लिए हांति कि वह कんな ुसक्ने मदद करें लिए किया महत्तर पॉर्च ₹प यहां और शांना मनेनल लिखा नहीं है विकाज वो लंबी टाइम की रेट के लिए है और मैं लिखना भूल गया सौरी माफ किजेगा लेकिन राहू आपकी तीसरे घर में बैठा हुआ है तीसरे नंबर पे जहां पे तीन नंबर लिखा है दूसरा घर जो है वहां राहू बैठा हुआ है कंवनिकेशन के घर में बैठा हुआ है या कही ना कही मुझे जो दिखाई दे रहा है वो शायद ये दिखाई दे रहा है जिकि राहू की यहां महा दंशाने के राइधा है है वो communication कही न कहीं आपकी खुद की communication की वज़ासे हो सकते हैं आप बहुत ज़्यादा स्मार्ट तरीके से बात कर रहे हैं या बहुत ज़्यादा smart calculation कर रहे हैं या कहीं न कहीं आपकी behavior में कुछ चला की नजर आ रही है हो सकता है यह point अब मैं हो सकता है मैं कहला तूँ के कारण और पार्टनर की फैमिली के कोई अगर पार्टनर है उसकेजिस के कारण कहीं नहीं बात नहीं बन पा रिए अगर कि ग्राइन सब्धाइब करने के विए धोड़ा समय लगता है जिसकी कुण्डली में महादशा चलते हैं उसको समझने में थोड़ा समय लगता है बैरहल जो भी है राहो की महादशा चल जिसके अगर आप शाधी करनें के राहू के उपाए कर लीजीगा? राहू के उपाए ठीट करिया सबसे it's best पॉर्ट एह रहता है काला पॉइनुका मिलता है किसे के बात का बन रहा है और यह इसले बन रहा है क्योंकि गूरु की अंतरसा लगेगी हो सकता गुरु की अंतरदशा मैं आपको कि शादी के चांसेस बने चौवीस के बाद साओ टूलाइक के महीनी के बाद दोज्था चांसेस बने अगर दूसरा अगर टाइम पेरेट डूंड़े तो रहो में जब शुक्रिकी महादसा लगी अंतरदशा लगी यह माफ किजेगा जो दोजात 33 के आसपस लग रही है उस टाइम पे भी आपकी शादी का समय है एक तेर साल के लिए वह समय चलेगा जितना मैंने मैंने पूरा कैलकुलेट नहीं किया है तो यह टाइम पिरिट भी सही रहेगा तो दोजात 33 के बाद भ एक सारे उपायर पोल रखे हैं शनी के राहू के उसको जरूर देखेगा आपको शायद मिल जाए ठीक है ऐसे तो मंगलवार की मंगलवार को आप कुछ भी डोनेट करें मंगलवार शनीवार को अगर आप सर्सुकातिर डोनेट करती है और गुरू किसी मंदिर में जाके डो डोनेट करती है तो अच्छा रहेगा और राहू के लिए आप मैंने बोलें डॉक्विट करें खाली चीज का डोनेशन करें तो अच्छा रहेगा अब दूसरा पॉइंट और व्यू है जो दूसरा कुंडली है वो निशांत निशत निशत का है बेबी निशत का वह उनका आ अब लोग नई किया जाएं यह वह सोचता है लेकिन कैट रिपीट नहीं बोलता हूँ रिपीट बोल रहा हूंaj की मैं आप लोगों चाहिरиваем जिकि जो मैं reading कर रहा हूँ उसमें पुरानी कुनलिया भी repeat होके आती है जो मैं बोलता नहीं हूँ लेकिन आज मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ऐसा लगता है जिकि आप लोगों को जिकि जो कुनलिया आज ही आई है वो ही read होती है एसा नहीं है मेरे पास बहुत सारी कुनलिया रिपीट भी आती है और बहुत सारी कुनलिया मेरे पास पुरानी पड़ी होती है जो repeat आती है और जो नहीं कुनलिया आते है तो मैं सबको mix करके reading चाने की कोशिशे करता हूं तो येक Nicolas repeat की है repeat kunli है जिनकी kunli है वो चाहे whatsapp पर comment पर यह comment डाल सकती है जैकि hea kunli repeat है इननोंने मुझे multiple times डाला है और यह मैं इनकी reading करने वाला हूँ आज यह मैं आज बोल रहा हूँ मैं पहले करता हूँ repeat kunli reading और उसमें से मैं कुंडलिया 5 या 10 रीड कर सकता हूं उसे ज्यादा नहीं कर सकता 5-6-7 आर्टिस से ज्यादा रीड नहीं होती है ठीक है आपसे मिले लेकिन वह आपके बर्द प्लेस से दूर के हो और य这 भी हो सकता या आप यहाँ एक फादर के साथ नेचर में मैच हैं लेकिन चांसें यह है कि 근데 उनका नेचर कैसा होगा नेचर ऐसा तोध्ची से कि वMaster होगे लेकिन्हें प्रbor में सकते निए मतलब सौफ दिखेंगे पॉलाइआट होंगे लिकिन एग्रेशन रहेगा उनके अंदर तो उनका नेचर होगा थोड़ा सा ऑग्रेशन हैगा क्योंकि आपकी जो लगन है वो भी टॉरस है और उसके जस्ट ऑपोजिट मंगल बैठता है मंगल बैठने के कारण यहां पर कहीं ना कहीं थोड़ी से एग्रेसिव नेचर के परसन को बना देता है जो लाइफ पार्टनर होता है तो लाइफ पार्टनर थोड़ा सा एग अगर ठीक उनकी कुंड़ी देखने के बाधी पार्धी बाक्यी चीजें बता सकते हैं और ऑप नेचर विड़ा को बाता चलिए अब बात कर लेते हैं टाइम जॉब टाइमिंग और फिल्ड क्या होगा देखिए निशा निशा आपकी जो जो महादशा है ना वो गुरू की चल रहे है जुपिटर की चल रहे हैं जाके बैठा अपने ही घर में बैठा तो अगर आप डीप स्टडी करते हैं किसी चीज को ले अब बात आती है जो फिल्ड टाइटल जॉब देखिए अभी जो आपकी महादशा चले शनी की चलिए तो कहीं ना कहीं है जॉब का टाइम जरू दिखाता है आपके पांच वे चौते घर में बैठा है वह अपने ही घर में बैठा पांच नंबर जहां लिका हुआ हुआ है और वह चोथा फिए आपका इस कारण वाण सूरी की साथ सीधी डिश्टी जाफे घर में जाफे घ्यारा नंबर लिखा वहां पढ़ रही है और आपका दस्वे घर के कारण दस्वे घर सेम्झा जॉब करते हैं और दस्वे घर का ओनर आपके ग्यारवे घर में बैठा है शनी आपके ग्यारवे घर में बैठा हुआ है रेट्रोगेट बैठा हुआ है तो slow process में job मिलेगी लेकिन अभी job के sudden opportunities बन सकती है अब ये बात आती है देखे ग्यारवे घर में शनी बहुत अच्छा फल देगा पैसा आएगा slow process में अब बात करते हैं जिकि job field और कैसा देखे जितना मुझे दिखाए देता है आपकी analytical power में कहीं न कहीं अच्छा benefit मिलेगा लेकिन राहु पांचवे घर में बैठने के कारण राहु आपके पांचवे घर में बैठा है पंचम घर में बैठा है relationship boyfriend के घर में बैठा है और विध कर में बैठा है पांचवे घर में राहु बैठता तो इन्सान को बहुत ज़्यादा water न कर देता है बहुत जादा परिशान कर देता है और यूगेशन में कहीं नहीं दिक्कत देता है लेकिन अच्छा पॉइंट यह है जिकि राहू के साथ सर्म बुद्ध भी पांचवे घर में बैठा है जिस कारण वाश आपकी जो नॉलेज है वो कॉम्निकेशन और अनलिटिकल नॉलेज इंटेलिजन्स या बहुत अच्छी हो जाती है इनसान की तो ऐसा चीज जो कैलकुलेशन या अनलिटिकल पावर से रिलेटेड हो ऐसी चीज़ों अगर आप जाएंगी क्योंकि यहां पे बुद्ध जो बैठा हो हो एक्जल्टेट बै यहां पर जाती है तो भी आपके लिए अच्छा रहेगा बच्चों के साथ आपका कॉम्निकेशन अच्छा रहेगा सेकेंड हाउस में आप स्टिक भी देखे तो अगर देखा जाते हो यहां पर मंगल और वीनर जो मैंने पहले ही बोला है बैठे हुए हैं तो यहां पर कही एजुकेशन में कहीं कोई प्रॉब्लम ना आई हो अगर कहीं प्रॉब्लम आई है तो उसको सॉट आउट करिए जितना जल्दी हो सके और गुरू के महादशा में अभी गुरू की महादशा चल लिए तो थोड़ा अप सेंड डाउन रहेगा क्योंकि गुरू कुद अस्ट किसी भी लाइन हो जहां कॉम्णिकेशन हो जहां थोड़ा हेल्प और गाइडेंस की जरूरत ऐसी चीजों में चाहें तो आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा टीचिंग लाइंग मैं ज्यादा प्रिफर करूंग अगर आपकी एजुकेशन अच्छी रही है अगर एज आपको प्रोवाइड करते हैं ठीक है नेक्स्ट जो बहराल है यह भी रिपीट कुंडली है रिपीट कुंडली की रीडिंग कर रहा हूं यह मुसकान जी के मुसकान जी आपका जो लास्ट नमबर है 830 है आपने जो मुझसे सवाल पूचा है वो लव मैरीज आरेंज मैरीज के इसी रिगाड़िंग पूचा और गौर्ण्रम्म पूचे उपीस की कि आपके परपेरेशन का कर रहे हैं कि उसमें आपको success मिलेगा का नही बन है तो पहले यह थो आपके लगन में बैठा हुआ है तो अच्छा फल नहीं देता है का मंगल νपक्ति शनी के ऐंटी चलता है अच्छा नहीं बनता है लेकिन लगन में बैठने के कारण मंगल जरूर यहाँ पर आपको जॉब के regarding problem नहीं देगा मेरे हसाब से problem देगा तो कहीं और देगा या father की regarding देगा या family की regarding देगा तो जो भी है मैं यह नहीं बोलूँ गाज़ और देगा देगा यह मैं नहीं कह सकता क्योंकि mंगल के भी महाधसा चली नहीं रही और तर्ण घर में मंगल होगी जो थूड़ा निजीनेरिंग में जाता है। रॉक्टर हो जाता है है ऐसी बिए इजूकेशन अब ले सकते हैं शनी पंचम घर में बैट है अब ब्थ जो पंचम घर का मालिक है होज और फ़िप्ट जा ऑने हों अस्य मैं अमनाथ अबsn लिए जैसे मैंने का शुक्र चौते घर में बैटा हुआ शुक्र अपमें बुद्ध की माद अंतरदशा चल रही है तो अगर आप महनत करेंगे तो जरूर कहीं न गई यह डिपेंड करता है कि शनी में आप आएफसी के लिए फॉर्ण सर्विचेस के रिगार्डिक आप अपेर हो रही है तो शनी दसवे पारवे घर का मालिक पंचम घर में बैठा हुआ है तो कहीं न गई यह भी शो करता है जिकि आपने एजूकेशन क्या पता फॉरें रिलेट सब्सक्राइबिए जिक्ताइब करता है सिवाह इसमें आपको अच्छा चांसस मिलेगा दस ऐक्तोपर के महीने तक आपको अच्छा चांससτα मिलेगा दोजार बैठा हुआ हालाकि यहां पर यहां पर यह भी शोEr कर रहा है कि ये भी हो सकता है कि कोई ऐसा पर्सन आपकी लाइफ में है जो आपकी मदद करे और आपको इसमें जॉब क्लियर करने में आपको फ्यूचर में हेल्प कर सके तो आपके ऐसे पार्टनर बने जो आपको हेल्प कर सके और हो सकता हो ही जाके फ्यूचर में लाइफ पार्टनर बन family member के थुरू आपको मदद मिल जाए जो आपको इस आपके आपके जो डिजायर है उसको फुल्फिल कर पाए carbon job के जो बहुत अच्छे chances बनते हैं यहापे अब यह मैं नहीं बोलूँगा कि पक्का मेलेगा क्योंकि कहीं ना कहीं आपकी खुद की महनत भी डिपेंड करती है simultaneously क्योंकि बुद्ध यहाँ पे 30 गर्म में बैठा है और मंगल लगन में बैठा है लगने शनिवार को सरसो का तेल जरूर डोनेट करिए और क्या बोलते हो सके तो कोई भी लाल चीज डोनेट करिए अगर हो सके तो वो लाल चीज डोनेट करेंगे मंगलवार शनिवार को तो थोड़ा अच्छा इंफ्लोएंस रहेगा सूरी के नमस्कार करिए माद दुरगा या या किसी भी गॉटेस की पूजा करिये तो आपके लिए अच्छा beneficiary रहेगा और आपको अच्छा लाब मिलेगा अब बात कर लेते हैं Life Partner के रिकारणिग ये काम Life Partner के रिकारणिग भी कर सकती है लेकिन साइमल्टेने से यह भी में बोलगं। आप अगर अपनी family के through अगर marriage करते हैं, approval के through marriage करते हैं क्योंकि शादी का जो lord है, वो सूरे चौते घर में जाके बैट गया है family के convenience और mother के घर में जाके बैट गया है तो अगर आप अगर कहीं न कहीं अपनी family के through या अपनी mother के influence के through या मिली जूली interaction करके आप शादी करते हैं तो अच्छा रहेगा क्योंकि love और arrange दोनों आपका बनता है आप जो चाहां वो कर सकते हैं लेकिन आप सब sort out करके करेंगी तो अच्छा रहेगा अब शुक्र के महाधसा चले तो जादा तर दो शुक्री की महाधसा में शादियों का ज़्यादा योग बन जाता है लोगवा शादी करना ज्यादा प्रिफर करते हैं इस टाइम पे क्योंकि इस टाइम पर शुक्र influence करता है इन सब चीजों का कारक है तो हो सकता कि आप वर्दन के मेरे से सवाल यह थे जिकी सर इनको फिजिया है एंग्जाइटी हो रही है और लॉजिकल फियर्स हो रहे हैं और फाइनेशल कंडिशन कब इंप्रूव होगी याश्वांदा सिंपर सौर्ट तरीके से बोल दूजिकि आपका लगन लिब्रा लगन वैसे थोड़े स का मालिक होके लिब्रा लगन वै 50 मालिक है शुक्र लगन में बैटा है और मर्स के साथ बैठा है तो लेकी परफॉर्मंस अब physical performance कीक कि रहा है उसको लेकि भी anxiety होती है कभी या बहुत ज्याद़ और और इंट्रायशन रहता है चीज़ करते हुए भाटकर में के शुक्र में रही कि शुक्र में मंगल के साथ बैठा हुआ है और राहू जो है अस्टम घर में बैठा हुआ है अभी उन दोनों की महादशा और अंतरदशा चलिए शुक्र के अंतरदशा अच्छी है आपके लिए बहुत अच्छा रेजल्ट देगी लेकिन राहू की अंतरदशा के कारण में आपको हुई है दूसरा फॉइंट हुई है जागे राहू कि अगर आपको सॉल्यूशन चाहिए तो डॉक फिट करें काले कुट्य को जितना हो सके डेली बेसे खाने खिलाइए और हो सके तो एक अच्छा अगर अपने घर पर आप शांती से उसे खुशी से रख सकते हैं तो एक व तो उसी वक्त वरकिएगा अगर वो खुश रहने के चांसे वहां पर जादा रहते हैं तो डॉक फिट करिए डॉक फिट करिए इसके लावा और कुछ नहीं करिए इसको बहुत इंपॉर्टेंट भी फॉलो करिए और सामल टेनेजर रहु की दिश्टी पढ़े इसकारण आपको बहुत जादा इंग्जाइटी होगे रहु ने मून को पकड़ लिया है तो उसको थोड़ा सा समाल के रहें मिलिटेशन करने का कोशिश करिए मिलिटेशन करिए डॉक फिट करिए और भोले नाथ की सेवा करि इस वक्त आपको महामित तुन जाइका जाप करना बहुत इंपोर्टन है महामित तुन जाप करिए और अगर जाप नहीं कर पा रहे हैं या शिफ्ट आंदर शोत कर जाप नहीं कर पा रहे हैं तो घर पे इसका सौंग चलाके गाना चलाके पैट जाएए सुनते रहे हैं जि पोच लीजेगा और आगे बढ़ने की कोशिश करिएगा अगर आप रो लेते हैं तो आपका दिल हलका हो जाएगा और आगे आप काम करना सीख जाएगे लेकिन उसके आगे को कोई भी स्टेप मत उठाईए सिरफ रो लीजे रो के जितना हो जाएगे उतना रोईए पानी बीजे अपने आपको के आशू पोचिए और आगे बढ़ने की कोशिश करिए आपको जरूर आपको इसमें आपके दिल्या मन हलका हो जाएगा और आपको अच्छा पेनिफिट मिलेगा मेडिटेशन करिए मेडिटेशन करने से आपको अच्छा पेनिफिट जरूर मिलेगा मून के लिए भोले नात की पूजा जरूर करिए जंद्रमाप की पूजा जरूर करिए कोई वाइट चीज जरूर डोनेट करिए मंडे या संडे मंडे और संडे दोनों दिनों वाइटी जोनित करें और काले चीजों का डोनेशन करिए और डॉक फीट करिए आपके लिए अच्छा फल यहाँ पे रहेगा फाइनेशल कंडिशन कब इंप्रूव होंगे आपकी जो राहू की जो अंतरदशा है कंड्ласт में लिए कि लिए ठेशन करिए भुले नाथ की सिवा करिए बुले नाथ की पूझा करिए भुले नाथ की मंचिर में डोनेशन करिए और राहू का उपाय करिए तो आपको अच्छा फ़ल मिलेगा और यह ता थोड़ा सा तसल्थी मिल जाए थीक है तो रागु के बाद जो समय लगेगा जो गुरु का लगेगा गुरु ठीक रहेगा इंप्रूप्मेंट रहेगी तो डॉन्ट वरी बी पॉजिटिव ठीक है यह था यह शुबद दन का यह भी रिपीट कुनली है मैं फिर से बतातो आखरी कुनली है आखरी कुनली चेतना जी की है चेतना जी ने उसे पूछा है जिकी उनके लगन वीक है क्या डूसरा उन्होंने पूछा है कि उनके उनको एक्सिडेंट हुआ था तो फिर से चल पाएंगी के नहीं चल पाएंगी चेतना जी आपको एक्सिडेंट हुआ है आपके पैर में चोट लगी है मैं मान सकता हू लेकिन आप कोई आज के तारीक में treatment इतनी हो चुकी है जिकि इंसान आराम से काम कर सकता है, walk कर सकता है उसके आप tension मत लेजिए ये medicine line इतना अच्छा हो चुका है अगर आप financially stable है अगर आप financially उतना मतलब stable भी नहीं लेकिन अगर average middle class से भी है medicine line इतना improve हो चुका है जिकि ऐसी चीजों में वो practical चीजों के थुरू improvement ला सकता है और आपका ये accident हो है तो इसमें भी वो इसमें कोई accident से जो चीजे होई है आपको चोट लगा है उससे जो आपको दिक्कत होगा वो ठीक हो जाएगा हाँ भाग सकती है नहीं सकती है practical sense में डॉक्टर बता पाएगा walk करने का मुझे नहीं लगता जी कि ऐसी treatment आज तर अब इतनी improvement हो गई है जी कि आप अराम से walk कर सकती है तो उसको लेके आप तसली लखिए बिल्कुल tension मत लीजे जी कि क्या होगा कि नहीं होगा दिल से चीजे हटा दी जीन सब चीजों को अब बात यह करते है ज된 कि जी आपने मुझे पूछ initiatives की लगण वीक है कि अब क्या अब यह कि देखे आपकी दिखत की बात है अब नदेवाद को मैंने दे दिए लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इसके इलावा मुझे आपको थोड़ी सी और guidance देनी चाहिए अश्टम घर में आपके चार प्लैनेट पांच प्लैनेट बैठे हैं माफ कीजिगा चार नी पांच प्लैनेट बैठे हैं गुरु जो आपने लगने से बुद्ध जो चौथे और सात्वे घर का मालिक है मतलब convenience और partner के घर का मालिक है सूर्य शुक्र और शनी यह सभी planet आपके आठवे घर पर बैठे हैं आठवे घर में यहां बैठने के कारण यहां पे कुछ planet आपके support में है और कुछ planet support में नहीं पर बतलब support पर खासकर कुछ जादता कोई planet है ही नहीं सूर्य है थोड़े से support में लेकिन वो exalted ना होके debilitated है नीच के होके बैठे हुए शुक्र यहां पर थोड़े से supportive है शनी यहां पर supportive है लेकिन उतना supportive नहीं है क्योंकि लगन ही गुरू का है तो obviously आठवे घर में सारे planet यहां पर बैठे हुए थोड़े कम positive और जादा negative influence जबा करिए और आपकी इस जो आपकी कुंड़ी जो मुझे यह define करती है अभी मून की महादर्शा आपकी चलिए तो मून को ना कोई भी पकड़े लेता जितनी जल्दी उसे कुति जल्दी पकड़ लेता है तो अभी मून में आपकी के तुके अंतरदशा चल लेती तो के त अगर आपको कोई पसंद आए या किसी से आपको बात करना अचा लगता है जरूर करिए लेकिन spirituality को समझ जिए जिए कि in the end हम सब को यह सब चीजे छोड़के चली जानी है in the end आपको खाली हाथ आयते खाली हाथ जाना पड़ेगा यह logic है इसमें कोई मतलब यह सचाई है logic इसमें आप कोई पदलाव नहीं ला सकती है तो आपको मैं आपको यही बोलूँगा जिकि इस चीज़ को accept करके आप जितना चलेंगी अपनी लाइफ में अगर आप जितना धर्म को follow करेंगी और जितना दूसरों को welfare दूसरों की मदद करेंगी तो आपके लिए अच्छा रहेगा आप अराम से चल सकती है आपका पैट ठीक हो जाएगा लेकिन अभी समय थोड़ा खराब चला मून यहां पर कहीं नहीं दिक्कत दे रहे मंगल की जब आपकी महादशा लगेगी तब आपको अच्छा फल मिलेगा मंगल की महादशा में आपका भाग्य जरूर आपका साथ देगा और आपको अच्छा इंफलेंस अच्छा बेनेफिट जरूर मिलेगा यहां पर अब बात कर लेगा अब बात यह है जिकि पांच प्लैनेट यहां पर आट अच्टम में बैटने के लिए आप आपको अपको अपनी लाइफ में एक चीज़ जरूर बोलूगा अगर आप स्पिरिशलिट के तरफ जाएंगी तो आपको लाइफ में हेल्प मिलेगी लॉंगिविटी मिलेगी और अपने लाइफ में स्पिरिशलिट पूरा जाती है तो ठीक अगर पूरा नहीं विजाप पा रही है जितना हो सके उतना जाएए और किसी का भी बुरा मत करिए अगर मन कहीं से दुखी भी होता है तो उसको अच्छा रखने के लिए कुछ वेलफेर काम करिए जितना आपके अपने बस में हो सके तो वो करिए ठीक है आपका जब मंगल की महादशा लगे तो सब पीस के बाद लग रही है उस टाइम पर हो सकता है आपको अच्छा बेनेफिट मिलेगा आई हो जितना जी आ आपको मैंने जितना बतानी की कोशिश करी हूँ आपको अच